हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अपने चैनल VP Study Point पे। तो आज हम आपको जो वीडियो दिखा रहे हैं, इसके अंदर हम आपको kurukshetra के म्यूज़ियम का टूर करवा रहे हैं, जहाँ पे जो है mahabharat से रिलेटेड हमारी बहुत सारी जो पुरानी चीज़ें हैं वो रखी हुई हैं। जैसा कि आप वीडियो के अंदर देख पा रहे हैं, कितनी अच्छी अच्छी पेंटिंग्स जो हैं वो यहाँ पे लगी हुई हैं। यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से इनको वेल डिज़ाइन किया गया है और बहुत ही अच्छे से इन पेंटिंग्स को लगाया गया है। और अगर आप इनको देखेंगे तो आपको भी बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी लगेंगी। और पूरा का पूरा म्यूज़ियम बिल्कुल यहाँ पे आप देखेंगे कि बिल्कुल अच्छे से सारी पेंटिंग्स को लगाया गया है। जैसा कि आपके सामने भी पेंटिंग गई है, आप इसको देख के भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कितने अच्छे से पेंटिंग्स को बनाया गया है। और ये आप देख सकते हैं वहाँ पे जगह जगह पे ऐसे पुतले बना के अलग अलग उनको कांच के अंदर जो है रखा गया है देखने के लिए। और बहुत ही अच्छे से पूरे म्यूजियम को डेकोर किया गया है, अच्छे से सारी चीज़ों को संभाल के रखा गया है। और यहाँ पे आप जैसा कि स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, पूरे के पूरे म्यूजियम के अंदर बड़े अच्छे से सारी चीज़ें हैं। ये आप देखिए, श्री कृष्ण रथ पे अर्जुन को गीता उपदेश दे रहे हैं और ये वॉल्स हैं, यहाँ पे ये पेंटिंग्स लगी हुई हैं जिनको आप अभी नज़दीकी से देख पा रहे होंगे। और इनके डिज़ाइंस आप देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। अभी ये आपने जो पेंटिंग देखी है कितनी अच्छी थी आपने। और ये देखिए यहाँ पे भी श्री कृष्ण गीता का उपदेश देते हुए सारथी का काम कर रहे हैं, रथ चला रहे हैं। और बहुत अच्छी अच्छी जो पेंटिंग्स हैं ये इनकी, इसकी जो दीवारें थी उसके ऊपर भी बड़े अच्छे से डिज़ाइन किया गया था, बड़े अच्छे से तस्वीरें जो हैं वो बना के दिखाई गई थी। जगह जगह अलग अलग शो पीसेस रखे हुए थे जो कि दिखने में बहुत सुंदर थे। जै आपके सामने भी पेंटिंग आई है ये कितनी अच्छी जो है पेंटिंग थी। अभी आप ये देख पा रहे होंगे यहाँ पे जब भीष्म पितामह जो है तीरों की सैया पर लेटे थे, तो वो वाली वीडियो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे वीडियो के अंदर उस फोटोज़ को। वो उसको कितने अच्छे से इन्होंने दिखाया है, कितने अच्छे से उसका मेमोरियल इन्होंने बनाया है यहाँ पे। फिर से आप देखेंगे कि ये जो बिल्कुल कितने अच्छे से बारीकी से जो है इसकी दीवारों पे काम किया गया है। और ये आप डिज़ाइंस देख पा रहे होंगे कितने अच्छे से इन्हें सजाया गया, कितने अच्छे से रखा गया है। ये देखिए श्री कृष्ण बांसुरी बजाते हुए। और अभी आप जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं हमें वैसे वैसे यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी पेंटिंग्स देखने को मिलती हैं, बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइंस देखने को मिलते हैं।
बड़े ही अच्छे से इसको, ये देखिए अब आप ये जो है काठ की, ये जो है हमारी ये मूर्ति है और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। और यहाँ पे ये देखिए कितना अच्छे से जो है पेंटिंग से कितने अच्छे से डिज़ाइनिंग की गई है। अच्छ, कितने अच्छे से इन्हें सजाया सजाया गया है। और ये आप जो पेंटिंग देख रहे हैं इसके अंदर कितने सारे सीन्स को एक साथ दिखाया गया है। ये अब हम म्यूज़ियम के थोड़े से अंदर वाले पार्ट में चले जाते हैं और यहाँ पे भी ये देखिए श्री कृष्ण जो है हंस के साथ दिखाई दे रहे हैं, गायों के साथ बांसुरी बजाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ये आप देख सकते हैं ये यहाँ पे नाचते हुए ये कंस वध को भी बड़े अच्छे से इसके अंदर प्रदर्शित किया गया है। हाथी के दांत से ये कंस को मारते हुए हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद ये आगे श्री कृष्ण और राधा मैया की फ़ोटो और फिर से ये जो है हमारा शो पीस है यहाँ पे। और यहाँ पे आप अंदर जाते हैं तो ये पूरा जैसे यज्ञ होता है ना, नीचे से यहाँ पे जैसे अग्नि चल रही है वो सीन है। और यज्ञ करते हुए पंडितों को भी यहाँ पे हमें दिखाया गया है। उसके बाद ऐसे ही जो है पत्थरों से बहुत अच्छा वर्क किया गया है पूरे के ऊपर। और फिर हम अंदर घुस जाते हैं और अंदर था बहुत ज़्यादा अंधेरा, इसलिए अंदर ज़्यादा शूट नहीं हो पाया। फिर ये जो आप देखिए ये जो यक्ष था, यक्ष ने क्या किया था, प्रश्न पूछे थे, तो वो यक्ष का फ़ोटो भी यहाँ पे रखा गया है। ये आप इस रथ को मैं उम्मीद करती हूँ कि देख पा रहे होंगे। और ये श्री कृष्ण की मूर्ति है और इसके पैरों में भूल भुलैया है और ये जो भीष्म पितामह तीरों की सैया पर लेटे थे वो है। Thank you.